Hello everyone, this is Anurag Baghel and welcome to Magnet Brain, जहां बच्चों आपको क्लास केजी से क्लास ट्वेल्थ तक फ्री एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है। और अगर मैं इसी फ्री एजुकेशन के सिलसिले को आगे बढ़ाऊं तो आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि यह है हमारे Magnet Brains पे क्लास 11th और ट्वेल्थ की साइंस स्ट्रीम की सबसे बेस्ट टीम, जिसमें हर एक फैकल्टी अपने सब्जेक्ट में आपको फ्री एजुकेशन और क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कर रहा है, जिससे कि आप अपनी लाइफ में बेस्ट से बेस्ट कर सकें। यहां जो आपको कंटेंट प्रोवाइड किया जाता है सबसे बेस्ट होता है, चाहे आप क्लास 11 ट्वेल्थ की बात करें या आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, उसका एक फंडामेंटल या बेस आपको यहां पे बहुत स्ट्रांग दे दिया जाता है। तो आज हम क्या बात करने वाले हैं? आज हम बात करने वाले हैं अपने कंपाउंड sodium hydroxide के बारे में। इससे पहले मैं यह बता दूं पिछला लेक्चर हमारा क्या चल रहा था। पिछले लेक्चर में हम लोग बात कर रहे थे अपने चैप्टर s block element के बारे में, और s block element में हमने सबसे पहले एस ब्लॉक की फिजिकल प्रॉपर्टी, केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में डिस्कस करा और उसके कंपाउंड हमने शुरू करे थे। सबसे पहला कंपाउंड जो हमने देखा था वो था अपना सोडियम कार्बोनेट, जिसे वॉशिंग सोडा कहते थे, जिसका formula Na two C O three dot ten H two होता, जिससे हमने बनाया था सॉल्वे प्रोसेस से। दूसरा लेक्चर बहुत छोटा आया था क्योंकि मैं हर एक कंपाउंड मैंने जैसे प्लान करा था कि मैं हर एक कंपाउंड एक लेक्चर में कवर करूंगा। दूसरा जो मैंने लिया था वो NaCl लिया था। NaCl से रिलेटेड सबसे इंपॉर्टेंट बात यही मुझे लग रही थी कि भैया जो NaCl होता है समुद्र के पानी में पाया जाता है, 2.7 से 2.9% पाया जाता है, समथिंग समथिंग, ठीक है। और इसको ब्राइन सॉल्यूशन के क्रिस्टलाइजेशन से अपन प्राप्त करते हैं, ठीक है, जिसमें सोडियम सल्फेट, जिसमें मैग्नीशियम सल्फेट हो गया, कैल्शियम सल्फेट हो गया, कैल्शियम क्लोराइड हो गया, मैग्नीशियम क्लोराइड हो गया, इसकी इंप्योरिटीज पाई जाती थी। जो आज की हमारी कहानी है वो बेस्ड है sodium hydroxide. अब यहां पे एक चीज ध्यान देने वाली बात यह है कि जो sodium hydroxide होता है, ध्यान देना बेटा, इसे कास्टिक सोडा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कास्टिक सोडा भी कहते हैं। पहले इस कहानी को शुरू करने से पहले अपने कॉपी और पेन निकाल लीजिए और कहानी को जोश और जुनून के साथ शुरू करते हैं और एक एक पॉइंट नोट करते हुए चलना कि sodium hydroxide को सबसे पहले क्या नाम दिया जाता है? कास्टिक सोडा नाम दिया जाता है। What is the meaning of caustic soda? देखिए बेटा, मैं जब भी आपको पढ़ाता हूं मैं हमेशा कहता हूं कि मैं एकदम बेसिक से जाऊंगा। कास्टिक का जो मीनिंग होता है, इसका मीनिंग होता है बर्निंग नेचर का, बर्निंग नेचर का। जब भी आप कास्टिक सोडा को या NaOH को आप एनिमल या प्लांट की स्किन पे डालते हैं तो ये बर्निंग कॉज करता है। क्या कॉज करता है? बर्निंग कॉज करता है, मतलब स्किन को जला देने वाला कास्टिक सोडा। तो भैया कास्टिक सोडा क्यों नाम दिए जा रहा है? क्योंकि कास्टिक का मीनिंग क्या होता है? बर्निंग होता है। क्लियर है? NaOH को क्या नाम दिया जाता है? कास्टिक सोडा नाम दिया जाता है। चलिए ठीक है, अब समझना, यहां पे जो अपनी एनसीईआरटी में मेथड ऑफ प्रिपरेशन दी हुई है सिर्फ castner kellner cell से दी हुई है। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इसे बनाया किससे जाता है? castner kellner cell से बनाया जाता है। लेकिन मैं यहां पे थोड़ी एनसीईआरटी प्लस प्लस की भी बात करूं, मैं एक लैब मेथड आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं कि NaOH को बनानी जो एनसीईआरटी में नहीं दी हुई है, फिर भी मैं डिस्कस कर रहा हूं क्योंकि वो कई बार इंपॉर्टेंट है, पूछी जा सकती है आपके कॉम्पिटिशन पे कि NaOH को बनाने की लैब मेथड। तो लिख लेना lab method for the preparation of Lab method for preparation of preparation of NaOH, जिसे अपन क्या नाम देते हैं, बार बार बोलो मेरे संग, कास्टिक सोडा नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं? कास्टिक सोडा नाम देते हैं। क्या होता है, कैसे बनाते हैं लैब में इसे समझना। वर्ल्ड वॉर टू से पहले तक समझना बेटा क्या कहानी थी। वर्ल्ड वॉर टू से पहले तक आपका जो NaOH बनाया जाता था वो इसी मेथड से बनाया जाता था, लेकिन वर्ल्ड वॉर टू के बाद इसका जब एक्सटेंसिवली यूज किया जाने लगा, उसके बाद हमने castner kellner cell में इलेक्ट्रोलिसिस से इसे बनाना शुरू करा। चलिए बनाया कैसे जाता है इसे लैब में। सबसे पहले हम ले लेते हैं बेटा सोडियम कार्बोनेट। क्या ले लेते हैं? सोडियम कार्बोनेट ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं? सोडियम कार्बोनेट ले लेते हैं। और क्या ले लेते हैं हम? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ले लेते हैं। चलिए ले लिया। अब समझना, ये दो Na और दो H, दो OH, क्या मिल गया आपका? टू NaOH मिल गया, टू NaOH मिल गया, यस सर मिल गया। यही है अपना कास्टिक सोडा या sodium hydroxide, यही है अपना sodium hydroxide या कास्टिक सोडा या कास्टिक सोडा, कास्टिक सोडा। चलो ठीक है, यही है अपना sodium hydroxide या कास्टिक सोडा। और साथ में क्या निकला, क्या निकला बताइए ना, अपना निकला कैल्शियम कार्बोनेट। मजेदार बात सुनना, अब ये जो कैल्शियम कार्बोनेट होता है, ये जो कैल्शियम कार्बोनेट होता है, इसको अगर अपन डिसोसिएट करें तो ये कैल्शियम ऑक्साइड और CO2 में टूटता है। किसमें टूटता है? कैल्शियम ऑक्साइड और CO2 में। और अगर इस कैल्शियम ऑक्साइड पे मैंने वापस वाटर पास करा तो देखिए ये दो ऑक्सीजन और दो H calcium hydroxide मिल जाएगा और हम इसकी रिकवरी कर लेंगे और वापस इसे, वापस इस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम रीयूज कर सकते हैं, रीयूज कर सकते हैं, इसे हम रीयूज कर सकते हैं। चलिए ठीक है, ये अपनी मेथड ऑफ प्रिपरेशन है लैब। ये अपनी एनसीईआरटी में नहीं दी हुई है, इसलिए इसे एनसीईआरटी प्लस प्लस के नाम से लिख लेना पहले, उसके बाद मैं नोट्स पढ़ाने पे आता हूँ, उसके बाद मैं नोट्स पढ़ाने पे आता हूँ। क्योंकि ध्यान दीजिएगा बेटा, कोई भी चीज़ अगर पढ़ रहे हैं तो उसे अच्छे से पढ़ा जाए तो मज़ा आए। जहां मैंने आपसे कहा है कि मुझे लगेगा कि थोड़ा एनसीईआरटी के बाहर से जाना चाहिए, मैं वहां बिल्कुल एनसीईआरटी के बाहर जाऊंगा। क्लियर है? चलिए सर लैब मेथड क्लियर हो गई। सोडियम कार्बोनेट पे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड डाला, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की हम वापस रिकवरी कर सकते हैं। अब समझना, अब समझना मजेदार बात क्या है। लेकिन अगर इसे हमने, जैसे मैंने कहा कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद sodium hydroxide की जो डिमांड थी वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई, तो इसके लिए फिर हमने क्या करना शुरू करा, इसका इलेक्ट्रोलिसिस करना शुरू कर दिया। ठीक है, क्या इसको इलेक्ट्रोलिसिस से बनाना शुरू कर दिया। तो sodium hydroxide is generally prepared commercially by electrolysis of sodium chloride. किसका इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है? सोडियम क्लोराइड का इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है, सोडियम क्लोराइड का इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है। आपके कंपटीशन में यही पूछा जाएगा, बाय castner kellner cell हम किसे फॉर्म करते हैं, तो castner kellner cell से हम किसका प्रिपरेशन करते हैं, हमेशा याद रखना castner kellner cell से किसका प्रिपरेशन किया जाता है, इससे NaOH का प्रिपरेशन किया जाता है। ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, NCERT का सबसे मुझे प्यारा वर्ड लगता है, जो आपके नीट और जेई में पूछा जा सकता है, जो आपके नीट और जेई में पूछा जा सकता है। चलिए ठीक है, फ्यूचर में पूछा भी जाएगा। अब castner kellner cell का एनसीईआरटी में डायग्राम बिल्कुल नहीं दिया हुआ है, लेकिन अगर आप castner kellner cell को देखेंगे तो ये ऐसा कोई एपरेटस सा होता है, इसी एपरेटस में इलेक्ट्रोलिसिस कराया जाता है। अब लेकिन मुझे इसके कंक्लूजन पे जाना है, जब एनसीईआरटी में इतना दिया नहीं हुआ है लेकिन बात करी हुई है तो मुझे एपरेटस आप लोगों को दिखाना जरूरी था। सबसे इंपॉर्टेंट castner kellner cell समझ गए। अब अगर कोई भी सेल होगा बेटा, मतलब एनोड और कैथोड होना तो जरूरी है। अब एनोड किससे मिलके बना होता है castner kellner cell में, कैथोड किससे मिलके बना होता है, ये हमारे चर्चा का विषय होगा। तो मैं बात करूं brine solution is electrolysed using a mercury cathode, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, मरकरी का कैथोड यूज करते हैं, समझना। castner kellner cell है, एक ऐसा एपरेटस है जिसमें हम मरकरी का कैथोड यूज करते हैं और हम कार्बन का एनोड यूज करते हैं और उसमें डालते हैं brine solution. What is brine solution? Brine solution कुछ और नहीं होता, NaCl का एक्वस सॉल्यूशन होता है। NaCl का क्या होता है? NaCl का एक्वस सॉल्यूशन को ब्राइन सॉल्यूशन नाम दिया जाता है। NaCl के किसको? एक्वस सॉल्यूशन को ब्राइन सॉल्यूशन नाम दिया जाता है। चलिए ठीक है सर, तो हमने क्या करा, कोई ब्राइन सॉल्यूशन लिया, उसको इलेक्ट्रोलाइज करा, किसका कैथोड लिया, मरकरी का कैथोड लिया और कार्बन का एनोड ले लिया। ठीक है, समझ आ गया? यस सर, समझ आ गया कि हमने castner kellner cell में जो हमको लेना है वो लेना है मरकरी का कैथोड और कार्बन का एनोड। ये वर्ड काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि which one of the following is correct about Castner Kellner cell, which one of the following is true about the formation of the NaOH by the Castner Kellner cell. तो आपको ये पता होना चाहिए मरकरी का कैथोड होता है और कार्बन का क्या होता है, एनोड होता है, जिसमें क्या लिया जाता है, ब्राइन सॉल्यूशन लिया जाता है। ब्राइन सॉल्यूशन क्या होता है, NaCl का एक्वस सॉल्यूशन होता है। अब समझ रहा NaCl। अब इसके अपर कंपार्टमेंट में सबसे पहले रिएक्शन क्या होती है समझना। ये जो castner kellner cell है इसके अपर कंपार्टमेंट में सबसे पहले रिएक्शन ये होती है कि जो NaCl होता है ये सोडियम आयन और क्लोराइड आयन में डिसोसिएट हो जाता है। आयनिक कंपाउंड आयन में डिसोसिएट होगा ही होगा। कहते हैं ना, तुम जहां से आए थे वहीं मिल जाना है, समझ रहे हो ना। हम जहां से हम जैसे आए थे ना वैसे ही मिल जाते हैं, जैसे आए थे संसार में वैसे ही जाते हैं। आप लोग समझदार हैं। वैसे ही NaCl आया किससे है, सोडियम आयन और क्लोराइड आयन से आया है, तो जिनसे बना है टूटेगा भी उन्हीं में। तो सबसे पहले अपर कंपार्टमेंट में रिएक्शन हुई कि NaCl टूटा सोडियम पॉजिटिव और क्लोरीन निगेटिव में, ठीक है सर, टूट गया। अब सोडियम मेटल, सोडियम पे कैसा चार्ज आ गया भैया, पॉजिटिव चार्ज आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया, ठीक है। और क्लोरीन पे कैसा आ गया भैया, निगेटिव चार्ज आ गया, ठीक है। जो कैथोड होता है, कैथोड कैसा होता है भैया, निगेटिव होता है। एनोड कैसा होता है भैया, पॉजिटिव होता है। अब सोडियम किस साइड जाएगी जल्दी बता दीजिए, सोडियम जाएगा किसके साइड, जो निगेटिव इलेक्ट्रोड होगा, मतलब सोडियम का जाना है अब अपने को कैथोड के साइड, सोडियम को कहां भेजना है, कैथोड के साइड। तो समझिएगा सोडियम मेटल डिस्चार्ज होगी कैथोड पे, बिल्कुल, क्योंकि सोडियम पे है पॉजिटिव चार्ज, डिस्चार्ज होगी कैथोड पे विथ मरकरी, और मरकरी के साथ कोई भी जुड़ता है, कोई भी मेटल मरकरी के साथ जब कंबाइन होती है तो अमलगम फॉर्मेशन होता है। तो समझना, लॉजिक समझना, sodium metal discharge at cathode, sodium metal discharge होती है कैथोड पे और कंबाइन होती है मरकरी से और क्या बनाती है, सोडियम अमलगम का फॉर्मेशन करती है। वहीं जो आपकी क्लोरीन है, क्लोरीन है जिसपे नेगेटिव चार्ज है, वो एनोड की तरफ जाएगी और क्या बना देगी, क्लोरीन गैस में कन्वर्ट हो जाएगी। इस रिएक्शन को अपन देखते हैं, reaction at Castner Kellner cell, reaction at Castner Kellner cell, reaction at Castner Kellner cell. समझना क्या रिएक्शन हो रही है, कैथोड पे कौन है, कैथोड किसका बना हुआ है, मरकरी का बना हुआ है, एनोड किसका बना हुआ है, कार्बन का बना हुआ है। बार बार लिख दे रहा हूं क्योंकि ये वर्ड काफी इंपॉर्टेंट है, पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैंने आपको हर एक टॉपिक एक एक करके बताते हुए जा रहा हूं, हर एक कॉन्सेप्ट धीरे धीरे करते हुए बताते जा रहा हूं ताकि आप एकदम रट डालें इन कहानी को, ठीक है। कैथोड का बना होता है क्या अपना, मरकरी। अब सोडियम, ठीक है, सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन छोड़ा और मरकरी के साथ जुड़ा, मरकरी सॉरी सोडियम इस इलेक्ट्रॉन को गेन करा और मरकरी के साथ जुड़ा और किसका फॉर्मेशन करा, सोडियम अमलगम का फॉर्मेशन करा। किसका फॉर्मेशन करा, सोडियम अमलगम का फॉर्मेशन करा। वहीं क्लोरीन ने, क्लोरीन ने किस चीज को, क्लोरीन गैस का फॉर्मेशन करा और ये गैस कहाँ लिबरेट हुई, एनोड पे लिबरेट हुई। पहले इसे नोट डाउन कर लो, डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, no one is going to ask about the diagram, पहले इसे नोट डाउन करें। बहुत सिंपल सी कहानी है sodium hydroxide की। ये जो क्वेश्चन मैं कराते हुए जा रहा हूँ, कॉन्सेप्ट कराते हुए जा रहा हूँ, बहुत छोटे छोटे हैं लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। एनसीईआरटी की एक एक लाइन कवर करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हाँ, हमको यहाँ से क्या क्लियर हो गया कि sodium hydroxide बन गया अपना किससे, castner kellner cell से। castner kellner cell में कैथोड क्या है, एनोड क्या है, रिएक्शन क्या है, ये अपन ने देख ली। अब हमारे पास इंपॉर्टेंट है सोडियम अमलगम, कहाँ बन गया है, ये कैथोड पे बन गया है। चलिए अब अपन इसे पकड़ते हैं, ठीक है, अब अपन इस पे इसे पकड़ते हैं। अब अगर हम सोडियम अमलगम पे, अब अगर हम सोडियम अमलगम पे, ठीक है, किससे ट्रीट करेंगे, वाटर से ट्रीट करेंगे। किससे ट्रीट करेंगे भैया, वाटर से ट्रीट करेंगे। The amalgam is treated with water to give sodium hydroxide and hydrogen gas. तो देखिएगा, अगर सोडियम अमलगम को आपने वाटर से ट्रीट करा तो आपका sodium hydroxide, मरकरी और हाइड्रोजन गैस का फॉर्मेशन हो जाएगा। क्लियर है? क्लियर है? Is there any doubt? No sir, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी प्रॉपर्टी के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं? प्रॉपर्टी के बारे में। जो sodium hydroxide होता है व्हाइट ट्रांसलूसेंट सॉलिड होता है। कैसा होता है? व्हाइट ट्रांसलूसेंट सॉलिड होता है जो मेल्ट होता है कितने पे? 591 केल्विन पे। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, कोई नहीं पूछेगा, बस इंपॉर्टेंट क्या था, इसकी सेल रिएक्शन इंपॉर्टेंट थी, castner kellner cell इंपॉर्टेंट था, और मैंने लैब मेथड जो बताई वो इंपॉर्टेंट थी। अब मैं यहाँ पे एक और चीज कहने जा रहा हूं, NaOH को बनाने के लिए एक नेल्सन सेल का भी यूज किया जाता है, नेल्सन सेल का भी यूज किया जाता है, जो कि एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है, लेकिन उसके लिए मैं एक लेक्चर अलग से बनाऊंगा कि क्या होता है। क्लियर है? तो चलिए, ये मेल्ट होता है 591 केल्विन पे। It is readily soluble in water. ये पानी में कैसा है? रेडिली सॉल्यूबल है। और क्या देता है भैया? OH आयन देता है। और क्या बनाता है? अल्कलाइन, सॉरी OH आयन देके क्या बनाता है? स्ट्रॉन्ग अल्कलाइन सॉल्यूशन बनाता है। ठीक है, चलो, crystals of sodium hydroxides are deliquescent. इसके क्रिस्टल कैसे होते हैं? डेलिक्वेसेंट होते हैं। डेलिक्वेसेंट मतलब भैया जो कि मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं। किसको एब्जॉर्ब करते हैं? मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं। And sodium hydroxide solution at the surface react with CO2 in the atmosphere to form Na2CO3। जब भी sodium hydroxide, जब भी sodium hydroxide किसके साथ रिएक्शन करेगा? CO2 के साथ रिएक्शन करेगा, तो क्या बनाता है? Na2CO3 का फॉर्मेशन करता है। किसका फॉर्मेशन करता है? Na2CO3 का फॉर्मेशन करता है। बहुत इंपॉर्टेंट कहानी है। जब भी ये किसके साथ रिएक्शन कर जाएगा, ये रिएक्शन कर जाएगा अपना किसके साथ? CO2 के साथ रिएक्शन कर जाएगा, तो अपना क्या बना लेगा? Na2CO3 का फॉर्मेशन कर देगा और क्या निकल जाएगा? H2O निकल जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट कहानी कि sodium hydroxide की सरफेस पे अगर CO2 react करती है तो सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मेशन होता है। ये अपनी कहानी थी जो मेरी जुबानी थी sodium hydroxide की। किसकी? Sodium hydroxide की। बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट था जिसे अपन ने क्लियर कर लिया, जिसे अपन ने क्लियर कर लिया। और जैसे कि मैं आपसे हमेशा कहता हूं कि भैया ये जो छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट हैं आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और Magnet Brains पे आपके लिए डेली बेसिस पे टीचर्स इतनी मेहनत कर रहे हैं और रेगुलर वीडियोज़ ला रहे हैं। कई बार क्या होता है कि हमें वीडियोज़ नहीं मिल पाते, तो आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं W W W dot magnet brains dot com पे आप जैसे ही जाएंगे, यहाँ पे आपको क्लास केजी से क्लास ट्वेल्थ तक 100% एजुकेशन, फ्री एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है। इंडिया का नंबर 1 चैनल है जो कि आपको 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है। अब आपको क्या करना है, जैसे कि आप क्लास इलेवेंथ, अ, पढ़ रहे हैं या अगर आप क्लास ट्वेल्थ के भी स्टूडेंट हैं या आपने ड्रॉप लिया हो, आपको क्या करना है, क्लास इलेवेंथ पे सिंगल क्लिक करना है। मैं और जितने भी सब्जेक्ट टीचर्स हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था, they are giving their best, आपको पढ़ाते हुए दिख जाएंगे। आपको क्या करना है, बुक 1 अपनी कंप्लीट हो चुकी है, बुक 2 पे आपको सिंगल क्लिक करना है और जितने भी लेक्चर्स हैं उनमें, जैसे कि ये बुक 1 का है आपका, तो आपने सिंगल क्लिक करा तो उसमें चैप्टर 1 चैप्टर 2 के अंदर जितने भी लेक्चर्स हैं आपको सिस्टमेटिकली अरेंज दिख जाएंगे और मैं आपको पढ़ाता हुआ दिख जाऊंगा। और अगर आप यहां तक आ ही गए हैं तो सबसे पहले कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्या sodium carbonate washing soda clear हो गया, क्या सोडियम क्लोराइड क्लियर हो गया, क्या आपका sodium hydroxide जिसे कास्टिक सोडा कहते हैं क्लियर हो गया। और कंक्लूसिव बात क्या है, बोलो कंक्लूसिव बात क्या है? कंक्लूसिव बात यह है कि भैया इधर सुनना, हमने अभी तक कौन कौन से कंपाउंड पढ़ लिए? Na2CO3, Na2CO3.10H2 है, जिसे अपन क्या कहते हैं, जल्दी बोलो, सब पढ़ते चलो, जिसे हम कहते हैं वॉशिंग पाउडर, निरमा, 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 दूध सी सफेदी, निरमा से इसे हम कहते हैं वॉशिंग सोडा। NaCl, ठीक है, NaCl हो गया, अपन ने देख लिया, सोडियम क्लोराइड। NaOH, NaOH देख लिया, जिसे अपन क्या कहते हैं, कास्टिक सोडा कहते हैं। ये वर्ड इंपॉर्टेंट हो सकता है, कास्टिक सोडा कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसे किससे बनाया जाता था? इसे बनाया जाता था भैया सॉल्वे प्रोसेस से, ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, सॉल्वे प्रोसेस से बनाया जाता था। और इसको किसमें बनाया जाता है? castner kellner cell में बनाया जाता है। किसमें बनाया जाता है? castner kellner cell में बनाया जाता है, केलनर सेल में बनाया जाता है। एक अगला छोटा सा लेक्चर मेरा आने वाला है जिसमें मैं बात करूंगा किसके बारे में, बेकिंग पाउडर सोडियम बाइकार्बोनेट के बारे में बात करूंगा। I hope मैं आपके दिमाग में एकदम दिमागी कीड़े की तरह घुस पा रहा हूंगा और कॉन्सेप्ट को रटा पा रहा हूंगा। बहुत आसान चैप्टर है, इसका वन शॉट रिवीजन जब आप देखोगे आपको मजा आ जाना है, जब इन सारी कहानियों को मैं एक बार में आपको रिकॉल करवाऊंगा। हर चीज के लिए Magnet Brains से बन-, बने रहिए। आपको क्या उम्मीदें हैं कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि जब तक टू वे इंटरेक्शन नहीं होगा पढ़ने में मजा नहीं आएगा। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में बेकिंग सोडा के साथ, तब तक बने रहिए Magnet Brains के साथ। Thank you so much.